Hello Everyone, आप सब लोगों को लोहड़ी की और makarsankranti की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वैसे तो अक्सर हम ये जो त्यौहार है ये नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा मनाया जाता है और हम लोहड़ी जो है वो थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं and followed by makarsankranti next day. लेकिन ये ईयर क्योंकि लीप ईयर है तो इसलिए हम फोर्टीन्थ यानी आज लोहड़ी सेलिब्रेट कर रहे हैं और कल फिफ्टीन्थ ऑफ जैन को makarsankranti सेलिब्रेट करेंगे। तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है क्विकली हम एक रिव्यू करते हैं, क्योंकि जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास कुछ कार्ड्स हैं, तो उसके बाद I am going to just take a quick reading, quick guidance from my cards for all of you कि आने वाला टाइम हम किस तरह से हमारे लिए क्या ऑफर लेकर आ रहा है। तो एज I said कि इस ये जो है टाइम नॉर्थ इंडिया में इस टाइम विंटर जो है वो पीक पर है और इससे बेटर तरीका नहीं हो सकता विंटर को सेलिब्रेट करने का कि हम बोन फायर करें। और बोन फायर स्पेशली हम जो लोहड़ी पर कैसे करते हैं, हम लकड़ी, हम कोशिश करते हैं कि आम की लकड़ी हो और जो है गाय के उपले हों, गाय के गोबर के उपले हों, और उसको जलाकर हम उसमें जो है वो अपने सूर्य देवता के को प्रणाम करते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं और हम जो है गुड़, तिल, सफ़ेद वाले तिल, मूंगफली और जिसको हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में गज्जक, रेवड़ी जो भी या तिल के लड्डू उस फॉर्म में हम उनको अर्पित करते हैं प्रसाद के रूप में और उनका thank you करते हैं। क्योंकि आज जो है विंटर सोलिस्टिस एंडिंग, राइट? जैसे अभी हमने थोड़े दिन पहले बात किया था कि उसमें क्या था कि हमारी जो नाइट्स थी उनकी जो लेंथ थी वो लंबी थी, रातें जो हैं वो लंबी थी और जो दिन का टाइम था, सनलाइट था, वो शॉर्ट टाइम के लिए रहता था। लेकिन आज क्योंकि हमारे गॉड सन जो है मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं, तो अब से क्रमशः ये जो टाइम है ये चेंज होगा। हमारा जो दिन है वो लंबा होगा और जो हमारी रातें हैं वो छोटी होंगी। और ये एक और चीज़ को जो है वो दर्शाता है, एक एग्रीकल्चरल जो है यू नो साइकिल शुरू होती है हार्वेस्टिंग की एंड सोइंग की। तो जो फसलें अब आगे होने वाली हैं उनके बीज हम जो है वो बोते हैं, सो करते हैं, और जो पक गई हैं, तैयार हैं, उनको हार्वेस्ट करते हैं। तो इस पर सबसे ज़्यादा जो हमारे दैविक शक्तियाँ हैं, यस, हमारे गॉड, सन गॉड, हमारे नेचर बीइंग्स, क्योंकि हमारे लिए बारिश, हवा, पानी और हमारे वाटर बीइंग्स, हमारे यू नो सूर्य की रोशनी, जो भी ज़रूरी है हमारे फसलों के लिए, वो हमें गॉड की तरफ से फ्री गिफ्ट मिलता है। लेकिन वो हमारे फार्मर्स जिन्होंने इस आ, काम को चुना, उनके लिए बहुत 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 बड़ा धन्यवाद। रिगार्डलेस हम और अपने क्षेत्रों में कितनी तरक्की कर लें, हम you know materialistic कितना गेन कर लें, लेकिन हमारे पास इनफ थैंक यू नहीं है अपने फार्मर्स को पे करने के लिए। अ, अगर हमारे पास खाना नहीं है खाने के लिए तो हम सर्वाइव नहीं कर सकते। तो a big thank you to our mother earth, to all the divine gifts we are getting from God and to our farmers, जिन्होंने अपनी परवाह नहीं करते हुए दिन रात, and I am daughter of a farmer, so I know कि कितनी कड़ी मेहनत लगती है उनको। ये नहीं होता कि इस टाइम अभी बारिश है तो बाहर नहीं जाना, अभी धूप है तो बाहर नहीं जाना, कड़ी धूप में कड़ी बारिश में वो हमेशा जो है इस काम में लगे रहते हैं कि उनके देश के हर व्यक्ति के पास खाना पहुंचे। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये हम सबका कर्तव्य है कि हम उनको, उनकी देखभाल करें, उनके लिए बेस्ट विशेस रखें और उनको ग्रैटिट्यूड पे करें अपना दिल से। हमेशा ये ना भूलें कि उनका हमारी लाइफ में क्या योगदान है। और इसीलिए हमारा देश जो है वो कृषि प्रधान देश है। हमने हमेशा उन अपने किसानों की जो है वो बहुत बहुत एक तरह से अगर मैं बोलूँ तो जितना वो डिज़र्व करते हैं हमने उतना उनको नहीं दिया है, ना फैसिलिटीज़ दी हैं, ना उनके बारे में सोचा है, ना ही उनको ग्रेटिट्यूड पे किया है। लेकिन अब ये टाइम है कि जब हम अवेयरनेस में आ रहे हैं तो हम ये भी देखें कि हमारे लिए क्या सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और वो हमारे तक पहुंचाने के लिए किसका सबसे बड़ा योगदान है। तो इसके साथ ही आप सबको फिर से बहुत सारी शुभकामनाएं। और अब जो है next I am going to take out some cards for all of you for the guidance that you should follow in case you want to. So just go with it, because आज, आज जो है ये जो गाइडेंस है ये एक कॉमन uh, सबके लिए है और different areas of our life I am going to pick up the cards and you can I think probably get benefited by it. So wish you all the best. Okay friends, तो अब देखते हैं कि जो हमारे <clears throat> गॉड हैं सन, makarsankranti है क्योंकि, तो उन्हीं से हम मैसेज लेंगे अपने डिफरेंट एरियाज़ में। और एज I said कि ये जो रीडिंग है ये कॉमन है, ओके। तो आप जहाँ भी स्टैंड करते हैं, because I am going to include all the aspects, तो आप जहाँ भी you know stand करते हैं इंट्यूटिवली आप पिक कीजिए कि आपके लिए क्या गाइडेंस दी जा रही है। तो सबसे पहले जो है हमारी हेल्थ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ओके। तो what it's a wonderful card. So इसके लिए आया है पेज ऑफ कप्स। तो पेज ऑफ कप्स क्या दिखाता है? New energy, youthful energy, enthusiastic energy. तो जब ये कार्ड जो है वो हेल्थ के लिए आया है तो ये क्या शो कर रहा है? ये आपको बता रहा है कि जो लोग भी अपनी physical health, emotional health, mental health, ये सारे एस्पेक्ट्स को के बारे में हम बात करेंगे कि अगर आप टेक केयर कर रहे हैं, अगर आप कोई हेल्दी रिजाइम जो है वो फॉलो कर रहे हैं, न्यूट्रिशनल फूड खा रहे हैं, कुछ एक्सरसाइज कर रहे हैं, अपना मेडिटेशन कर रहे हैं या जो है अपना प्राणायाम कर रहे हैं, अपने इमोशंस को चेक कर रहे हैं, अपने जो आपकी थॉट प्रोसेस है उसके साथ कनेक्टेड हैं, तो आपके लिए एक न्यू एनर्जी सेटल होने वाली है, जो कि बहुत ही fresh energy, youthful energy, lots of you know आप आपको जो है वो फील होगा अंदर से एक एंथुसियाज्म, एक मोटिवेशन, ओके। और आप उसके जो जो भी आप अभी तक कर रहे हैं, क्योंकि कई बार जब हम अगर सिक होते हैं या अपना रूटीन चेंज करते हैं तो उसको सेटल होने में थोड़ा टाइम लगता है। तो जिन्होंने अभी रूटीन you know अपना चेंज किया है और अभी आपको इस तरह से कोई फिज़िकल रियलिटी में चेंजेस नहीं नज़र आ रहे हैं, तो just hold on, it will. तो आपकी जो हेल्थ है वो अच्छी होने वाली है। वैसे भी you know जैसे जैसे विंटर्स जो है डिक्लाइन होती हैं और सन जो है उसकी दशा बढ़ती है तो हमारी हेल्थ इम्प्रूव होती है, क्योंकि sun gives us lots of strength and power in us, और जो मैस्कुलिन एनर्जी है वो भी हमारी बैलेंस होती है, इंक्रीज होती है। अब ये जो एक ही कार्ड के दो मीनिंग हो सकते हैं दो डिफरेंट ग्रुप्स के लिए। तो जो लोग अपने ऊपर काम कर रहे हैं उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि आपकी हेल्थ इम्प्रूव होगी हर एरिया में। आप फील करेंगे इमोशनल बैलेंस, आप फील करेंगे मेंटल बैलेंस, आप फील करेंगे फिजिकल बैलेंस। लेकिन जिन लोगों की लाइफ में कई ऐसे भी हैं जो भी इस रूटीन को फॉलो नहीं कर रहे, एब्रप्टली कुछ भी खा रहे हैं, कभी भी उनका कोई रूटीन नहीं है डे का, कभी भी सोते हैं, कभी भी उठते हैं, आ, उनकी ईटिंग हैबिट्स अच्छी नहीं हैं या किसी एडिक्शंस में हैं या जो है अपने अभी तक अपने आप से कनेक्ट नहीं हुए हैं, तो आप लोगों को ये मैसेज है कि प्लीज़ चेंज योर एनर्जी। आप अपनी एक न्यू रूटीन फॉलो करें, न्यू रूटीन बनाएं, एक न्यू रेजोल्यूशन लें, एक नया तरीका अपनाएं अपनी हेल्थ को मेंटेन करने का in every area of your life. Okay, and next let's go to, और ये कार्ड है कि आपकी रिलेशनशिप्स कैसी होंगी। Okay, wow, so this is again a beautiful card, the Empress. और एम्प्रेस is above even queen. कैसे? क्योंकि क्वीन क्या है? You know queen has a you know royalty in her, has a power in her, has a you know जो होता है ना क्वीन कैसे एक uh, सबके ऊपर राज्य करती है, तो उसके अंदर uh, जो है एक मैनेजमेंट स्किल्स होती हैं और पावर होती है, सब कुछ होता है, अबंडेंस होती है। लेकिन जो एक एम्प्रेस होती है उसके अंदर इन सब गुणों के साथ एक विजडम भी होती है, क्योंकि अगर हमारे पास विजडम नहीं है तो we can go haywire, we can go here and there. Okay, so that's what the card in relationship, जब ये कार्ड आया है तो ये रिलेशन इसको दर्शाता है कि आपके जो रिलेशनशिप्स हैं वो एक डीपर लेयर लेवल पर जो है वो मैनिफेस्ट होने वाली हैं, सोल लेवल पर। तो स्पेशली जो लोग Twinflame journey में हैं या आप Twinflame journey में नहीं भी हैं, जो नॉर्मल भी अगर आपकी रिलेशनशिप्स हैं या सोलमेट के साथ या अपने पार्टनर के साथ, वो इस टाइम डीपन होने वाली हैं एक सोल लेवल पे। जैसे शुरू में क्या होता है, एक लड़की की या लड़के की किस तरह की हमारी जो है ख्वाहिशें होती हैं, सुंदर होनी चाहिए, physical beauty, attraction, sexual needs and materialistic needs, और हम इसी के लिए एक दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम ग्रो होते हैं, जैसे जैसे हम you know हमारा परिपक्वता हमारे अंदर आती है, विजडम हमारे अंदर आती है, we start connecting with our soul. तो जो कॉन्फ्लिक्ट है हमारे माइंड का और हमारे हार्ट का, वो सेटल होने लगता है। वहाँ पर जो है वो पीस आने लगती है, हार्मनी आने लगती है। तो जो भी रिलेशनशिप्स हैं वो इस टाइम जो फ्लरिश करेंगी, वो वो रिलेशनशिप फ्लरिश करेंगी जो सोल के साथ कनेक्टेड होंगी। तो उन लोगों के लिए जिनकी रिलेशनशिप में अभी चैलेंजेस आ रहे हैं, जो कहीं ऐसी भी स्थिति में होंगे कि डिवोर्स की स्थिति में होंगे या कहीं ऐसे होंगे जो बहुत चैलेंजिंग सिचुएशंस होगी और वो प्रे कर रहे होंगे किसी गाइडेंस के लिए, तो my dear friends आपके लिए गाइडेंस ये है कि ये जितनी भी मैंने बाहरी चीज़ें बताई हैं, चाहे वो आप किसी के साथ हैं ताकि आप फाइनेंशियली जो है फाइनेंशियल आपको हेल्प मिले, आप किसी के साथ हैं, आपको आपकी सेक्सुअल नीड्स पूरी हों या आपकी जो है टेक केयर हो या आप फिज़िकली अट्रैक्टेड हैं किसी के साथ, तो इससे बियॉन्ड जाना होगा आपको। अगर आपको रियली ट्रू सेंस में रिलेशनशिप्स जो हैं वो अपनी एंजॉय करनी है तो आपको अब अपनी सोल के साथ कनेक्ट करना है। अपनी सोल के साथ जब खुद आप कनेक्ट करेंगे तो वही चीज़ें आप अट्रैक्ट करेंगे। तो जस्ट सी बोथ वेज। अगर आप इन चीज़ों के ऊपर काम कर रहे हैं और आप ऑलरेडी देख रहे होंगे कि आपकी रिलेशनशिप जो है वो इम्प्रूव हो रही हैं, लेकिन जो अभी स्ट्रगल फेस कर रहे हैं उनकी रिलेशनशिप इम्प्रूव होंगी। कब होंगी? जब आप इसको सोल लेवल पर, एक डीपर लेयर पर, एक विजडम के साथ, एक हायर कॉन्शियसनेस के साथ कनेक्ट करेंगे। अगर आप सरफेस पे इन्हीं चीज़ों के लिए थ्री डी कॉन्शियसनेस के साथ, तो अब टाइम है कि आपको वो चैलेंजेस मिलेंगे। So next let's go for your financial state. Okay, तो एक तो ये कार्ड है, जब मैंने जो भी ऑब्वियस है कि जो लोग भी इस वीडियो को देखेंगे ये एनर्जी उन सब के लिए है, तो और यही मेरी इंटेंशन थी जब मैं कार्ड्स निकाल रही थी। तो जब मैंने ये कार्ड निकाला आपके फाइनेंसेस के लिए, चाहे वो आपका जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के रूप में हो, चाहे वो आपके बिजनेस हों, चाहे वो आपके you know materialistic gains हों, तो जो भी आपका एक तरह से फाइनेंसेस है उस एरिया में जहाँ से भी आपके फाइनेंसेस आते हैं, उसके लिए ये कार्ड निकला, द मून। और द मून का कार्ड जो है वो ये दर्शाता है कि एनर्जीज जो हैं वो इम्बैलेंस हैं, इमोशनल अपहीवियल्स हैं, इमोशनली आप इम्बैलेंस फील कर रहे हैं। लेकिन इसी के साथ जो है वो दो कार्ड्स अपने आप you know नीचे आए, जो कि मैंने नहीं निकाले थे और इसीलिए मैंने इनको पिक किया। और ये कार्ड अब हमारी स्टोरी जो है वो कंप्लीट होगी। एक कार्ड है this is eight of wands और एक है नाइट ऑफ कप्स। सो कप की एनर्जी भी क्या होती है? अबंडेंस की एनर्जी होती है। तो आप में से बहुत सारे लोगों को चैलेंज मिल रहा होगा। हो सकता है आप इस कगार पे हों कि आपकी जॉब छूट गई, या वहाँ पर बॉस से बन नहीं रही, या कलीग से नहीं बन रही, या जो बिज़नेस कर रहे हैं वहाँ पर आपको जो है वो एक स्ट्रगल फेस करनी पड़ रही है, आप इमोशनली बहुत अपसेट हैं, आपको दिख नहीं रहा कि आप आगे कैसे बढ़ें। तो आपको ये बताया जा रहा है कि ये जो समय है, आप जो भी काम अपनी स्पिरिचुअल विजडम के साथ करेंगे, जो काम आप अपनी ग्रीड के साथ करेंगे, नाइट ऑफ कप्स की क्या एनर्जी है कि आप ठहरें, रुकें और देखें, खुद को कॉन्टम्पलेट करें कि आप किस तरह से चीज़ों को अप्रोच कर रहे हैं। जब आप पैसे की मांग कर रहे हैं तो वो किस बेसिस पे है? क्या आपकी ग्रीड के ऊपर है? बिकॉज इस टाइम जो थ्री डी रियलिटी है हमारी, वहाँ पर बहुत सारे चैलेंजेस आने वाले हैं। जब भी हम आ, फियर के साथ कनेक्ट होंगे अबंडेंस के साथ, जब भी हम ग्रीड के साथ कनेक्ट होंगे अबंडेंस के साथ, जब भी हम इस तरह से जो भी अभी तक हमने सीखा है कि हमारी जो अस्तित्व है वो इसके ऊपर निर्भर करता है कि हमारे पास कितना है, हमारी हैप्पीनेस जो है वो हमारे मटीरियलिस्टिक गेन्स के ऊपर कनेक्ट करती है। तो ये टाइम है कॉन्टम्पलेट करने का, ये टाइम है रुकने का, देखने का और सही मायनों में ये समझने का कि अबंडेंस कॉन्शियसनेस क्या होती है। और यहाँ मैं एक ऑफ़र देना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग, आप लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जो भी व्यूअर्स हैं यहाँ, तो अगर आप मेरे से कनेक्ट करना चाहें, we can have a class on abundance consciousness कि किस तरह से अपने अंदर अबंडेंस कॉन्शियसनेस लाएं ताकि ये फ्लो हो। और जैसे जैसे आप विजडम में आएंगे ये एनर्जी फ्लो होगी, आपकी ज़रूरतें जितनी भी हैं they will taken care of, they will be taken care of. तो आपको क्या करना है, कॉन्टम्पलेट करना है, देखना है, गहराई से में जाना है और सोचना और समझना है कि आखिर इस अबंडेंस का मतलब क्या है आपके लिए, पैसे का मतलब क्या है, ये जो एनर्जी है ये आ, इससे आप किस तरह से कनेक्ट करते हैं। तो ये सबके लिए यही मैसेज है कि यहाँ पर, और मैं देख रही हूँ कि जो मैं हीलिंग सेशंस भी लेती हूँ और जो फ्री होते हैं सबके लिए, येस एक और ऑफ़र कि आप जो भी हीलिंग चाहते हैं आप मुझे अप्रोच कर सकते हैं। And there is a healing जो I only pray and that healing is from my Maitreya Dadashri ji, और वो सबके लिए फ्री है, तो आप लोग मुझे कनेक्ट कर सकते हैं और उसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं हैं। तो आपको जो है अपनी अबंडेंस एनर्जी को बढ़ाना है, अबंडेंस कॉन्शियसनेस को चेंज करना है और इस पावर में आना है, इस समझ में आना है, इस विजडम में आना है कि आखिर क्या फ़र्क है एक ग्रीड में और एक रियल नीड में, और किस तरह से हमारी ये जो नीड है वो हमेशा एक अबंडेंस फ्लो के साथ केटर होती रहे। और अब ये जो लास्ट कार्ड है, almost last of tarot, it was with the intention of कि आपकी स्पिरिचुअल एनर्जी कैसी रहेगी। परफेक्ट, जस्ट सो ब्यूटीफुल। और 2024 जहां हम इस बात के बारे में बात कर रहे हैं कि ये जो ईयर है नंबर 8 है, तो ये इन्फिनिट का नंबर भी है, ये हायर विजडम का नंबर भी है। तो जो भी लोग अपने हायर विजडम के साथ कनेक्ट होंगे उनके लिए is going to be the best year ever.
तो यहाँ पर ये जो साल है इसको ऐसे मत लें कि आ, क्योंकि कई लोगों के जैसे you know message आ रहे हैं या जब मैं कनेक्ट कर रही हूँ तो they are in kind of a fear कि अब जैसे शनिदेव बैठ गए हैं सबको मारने के लिए और सबको कर्मा का फल मिलने वाला है। Get out of it, okay. इसी के लिए मैं वीडियोस भी बना रही हूँ कि किस तरह से हम अपनी डेस्टिनी को चेंज कर सकते हैं with the guidance of our another legend guru Paramahansa Yogananda. तो एक बहुत ही ब्यूटीफुल बस छोटा सा video I have already shared, one I am going to share tomorrow और day after, so please watch that अगर आपको समझ नहीं आ रहा। तो ये टाइम है आपके रियल स्पिरिचुअल ग्रोथ का, जो भी अपनी ट्रू सेंस में, इसलिए नहीं कि मैं आ, आ, अच्छा एक क्लास कर लेती हूँ, अबंडेंस कॉन्शियसनेस चेंज कर लेती हूँ, शायद मेरे उसमें पैसा आ जाए। आप गॉड को फ्लॉड नहीं कर सकते, चीट नहीं कर सकते, यूनिवर्स को चीट नहीं कर सकते, अपने डिवाइन फ्रेगमेंट को चीट नहीं कर सकते। तो अपनी इंटेंशन देखिए, आपकी क्या इंटेंशन है। अगर आपकी इंटेंशन है रियल ट्रांसफॉर्मेशन, अगर आपकी इंटेंशन है to get liberated from this suffering, suffering of need, greed, jealousy, you know, pain, traumas, unforgiveness, जो भी रिलेशनशिप इश्यूज, ये सब जो ये, यही तो है कार्मा, है ना। इन्हीं की तो बातें कर रहे हैं हम कि जो भी एक्सपीरियंसेस हमें पहले की लाइफ हुए हैं या हमें इलनेस हैं, ये सब they are all are karma. और ये धीरे धीरे जब टाइम आएगा तो वो सामने आएंगे। लेकिन क्यों ना हम इनसे सीख लें, इनसे बचने का तरीका क्या है, इनसे कि हम सीख लें। तो गॉड का या यूनिवर्स का हमारे से कनेक्ट करने का और हमें इस लाइट में लाने का और इस सिचुएशन में डालने का एक ही मकसद है कि हम लेसन लर्न करें। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको सफ़र करना है और या आपको इस एनर्जी में आना है, abundance of everything, beautiful energy. So the more you will be in your spiritual, uh, you know, energy, spiritual attention, is awareness, the more you will grow in this beautiful year of 2024. And let's go to what your angels are saying, because जब मैंने रिलेशनशिप uh, का कार्ड निकाला था तो मैंने अपनी रोमांस एंजल्स को भी कनेक्ट किया और उनका क्या था, let go of control issues. Beautiful, beautiful my dear friends. तो हमारे एंजल्स क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो आप कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं ना बाहर से, कभी आप जो फील करते हैं उसको फील कंप्लीटली देखते ही नहीं हैं कि ये मेरा ट्रॉमा है तो क्या है। आप अभी भी अगर ये सोच रहे हैं fear is a nature of human being, anger is, अभी आपको लगता है कि हाँ ऐसा तो होता ही है, you know anger तो आता ही है, ये तो परफेक्ट है, अगर कोई और गलती करता है तो हम, हमें गुस्सा तो आता ही है। तो इस तरह की बहुत सारी जो चीज़ें हैं, जो थ्री डी कॉन्शियसनेस है, अगर आप उनके साथ अपनी सिचुएशंस को बदलने की कोशिश करेंगे तो अब वो एनर्जीज़ आपको सपोर्ट नहीं करेंगी। 2024 की एनर्जीज़ आपको सपोर्ट नहीं करेंगी, क्योंकि उनको यही आपको सिखाना है कि this is not your natural form, this is not your nature nature your nature is the nature of source, of nature of God. तो ये जो कंट्रोल है आपका, स्पेशली because ये हमारी रोमांस एंजल से आ रहा है, तो जो भी रिलेशनशिप में चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं बाहर से, और वो सोच रहे हैं कि उनके पार्टनर चेंज हो जाएं, उनके पार्टनर की गलती से वो सफ़र कर रहे हैं, उनके पार्टनर उनको धोखा दे रहे हैं, या whatever whatever is your partner is creating in your life, you have to think not twice, 100 times that what you are manifesting and what you are thinking. And what is the next, जो हमारे कार्ड्स हैं, जो हमारे गाइड्स हैं, उनकी तरफ से जो ये दो कार्ड्स हैं। Yes, the will, will is your free will. Now जिस भी एरिया में आप अपनी फ्री विल यूज़ करेंगे, आप वही अट्रैक्ट करेंगे। अट्रैक्शन एंड फ्री विल. अगर आपकी विल हमेशा आप, you will choose light always in your life, तो light will increase. If you will choose darkness in your life, if you'll choose fear, if you choose greed, if you choose jealousy, if you choose, you know, कोई भी powerlessness, that will you will attract the same. आपकी लाइफ में वो हर सिचुएशन आएगी जहां आप और फियरफुल फील करेंगे, और रिजेक्टेड फील करेंगे, ऑल और जेलसी फील करेंगे। तो now your fate is at your free will, और ये एनर्जी बढ़ने वाली है। Change your free will, you will attract the same. Okay, so this is the beautiful again guidance, and let's see what our angels are saying. And your angels are also saying be assertive and reconsider. So क्या कह रहे हैं कि जिस भी एरिया में आपको चैलेंज मिल रहे हैं, चाहे वो रिलेशनशिप है, चाहे वो वर्क है, चाहे वो आपकी हेल्थ है, एनीथिंग एनीथिंग, जिस भी एरिया में आपको ये जो है चैलेंजेस मिल रहे हैं, रिकंसिडर कीजिए ये क्यों है, क्योंकि अभी भी आप बाहर वालों को दोषी ठहरा रहे हैं। मेरे बिजनेस पार्टनर ने मुझे चीट कर दिया, मेरे फैमिली ने मुझे प्यार नहीं दिया, पुअर मी, you know, और आप जो है वो विक्टिमहुड की एनर्जी में जा रहे हैं। सो एट द एंड आप लोगों को I wish कि ये जो भी गाइडेंस है इससे आपको हेल्प मिलेगी। और मैं टाइम टू टाइम जो भी मुझे आता है और जैसे भी मैंने अपने लाइफ को चेंज किया है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और करती रहूँगी। I may not serve you with very fancy and fairy tale stories and try to show you the truth, because truth always bring peace in our life, not the fancy stories, my dear friend. So you look after yourself and I love you all. Thank you.